Hello students, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Divisibility Test और Divisibility Test में divisibility by 2 की बात करेंगे। ठीक है, कोई नंबर 2 से डिविजिबल है या नहीं है ये हमें तुरंत बताना है, तो ये कैसे बताएंगे। ठीक है, तो इसके लिए बहुत ही आसान तरीका है, जिस एक चीज़ को, केवल एक चीज़ को आपको याद रखना है। ठीक है, कोई भी नंबर दिया होगा, कोई भी नंबर दिया है, कोई बड़ा नंबर दिया है, कोई छोटा नंबर दिया हो, कितना भी बड़ा नंबर दिया हो, हमें ये अगर बताना है कि वो नंबर 2 से डिविजिबल है या नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है, और वो बात क्या है कि जो भी नंबर दिया होगा उसकी वंस प्लेस को हम देखेंगे, उसकी वंस प्लेस को, या यूँ कहें कि उसकी लास्ट डिजिट को हम देखेंगे, और उसकी लास्ट डिजिट अगर इवन नंबर है या ज़ीरो है, अगर इवन नंबर है या ज़ीरो है तो वो नंबर 2 से डिविजिबल हो जाएगा। ठीक है, चलिए एग्जांपल से समझते हैं। हमारे पास सपोज नंबर दिया हुआ है, अब देखिए ये तो बहुत बड़ा नंबर है, ये काफ़ी बड़ा नंबर है। ठीक है, तो अगर हम इसको 2 से डिविजिबल बताना है, डिविजिबल है या नहीं है, तो हम क्या करेंगे, लॉन्ग मेथड लगाएंगे। ठीक है, प्रीवियस क्लास में जैसे करते थे। तो अगर हम लॉन्ग मेथड लगाने बैठेंगे बच्चों तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। लॉन्ग मेथड क्या है, जैसे कि ये करते थे इस तरह से, इस तरह से करने के बाद जब हम मान लीजिए इसको करते आए करते आए कर किया और लास्ट में हमें मिला रिमाइंडर ज़ीरो। तो जब रिमाइंडर ज़ीरो मिलता था तभी तो हम कहते थे कि ये नंबर इस नंबर से पूरा क्या है, डिविजिबल है। बट हमें ये लॉन्ग मेथड ना यूज़ करके हमें एक शॉर्ट मेथड यूज़ करना है, बिल्कुल तुरंत बता दें, ठीक है, कि ये नंबर 2 से डिविजिबल है या नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस नंबर की वंस प्लेस को देखना है। इस नंबर की वंस प्लेस क्या है, 2। ठीक है, इस नंबर की वंस प्लेस क्या है, 2। तो अगर ये किसी भी नंबर की अगर वंस प्लेस इवन नंबर है या ज़ीरो है, इवन नंबर है या ज़ीरो है, ठीक है, देखिए ये इवन नंबर 2 है, 2 क्या होता है, इवन नंबर, तो ये 2 से डिविजिबल हो जाएगा। ठीक है, दूसरे एग्जाम्पल में देखिए ये नंबर दिया हुआ है, अब हमें बताना है ये नंबर 2 से डिविजिबल है या नहीं है। तो हमने बोला ना, अगर किसी भी नंबर के वंस प्लेस या तो इवन है और या ज़ीरो है तो वो 2 से डिविजिबल हो जाएगा। तो ये नंबर भी 2 से डिविजिबल हो जाएगा और ये तो ये भी डिविजिबल है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। हम फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।